एक समय की बात है अखिल ब्रम्हांड नायक भगवान श्रीकृष्ट की मुलाकात प्रेम की प्रतीक राधे रानी से होती है राधे रानी ने मुस्कुरा कर पूछा कैसे हो द्वार कादीश कनहिया ने विस्मित होकर कहा राधे मैं तो तुम्हारा काना हूँ फिर तुमने मुझे द्वार का धिश कहकर क्यों बुलाया राधे रानी ने जवाब दिया मेरा काना तो गोकुल का वो गौला है जिससे सारी ब्रिजभूमी प्रेम करती है मगर इस समय मैं द्वार का पुरी के राजा के सनमुख खड़ी हूँ एक प्रेमी और एक राजा में क्या फर्क होता है आओ मैं तुम्हें बतलाती हूँ फर्क बड़ा है प्रेमी और राजा में का नहाँ सुनो द्वार का दीश बताए तेरी राधा सुनो द्वार का दीश बताए तेरी राधा फर्क बड़ा है प्रेमी और राजा में का नहाँ सुनो द्वार का दीश बताए तेरी राधा सुनो द्वार का दीश बताए तेरी राधा सुनो द्वार का दीश बताए सुनो दीश दासमें का दीश बताए तो सुनो दे लाधा गुकुल का कान हाँ प्रेमी था गुकुल का कान हाँ प्रेमी था जो प्रेम में हसके मिट जाता औरों को मिटा कर राज करे अब वो ही राजा कहलाता प्रेम की भाशा क्या समझे जानेगा राजा प्रेम की भाशा क्या समझे जानेगा राजा सुनो द्वारी का धीश बताए तेरी राधा सुनो द्वारी का धीश बताए तेरी राधा सुनो द्वारी का धीश बताए तेरी राधा यमना का मीठा पानी भी यमना का मीठा पानी भी तुझको तो रास नहीं आया साधर के किनारे आ पहुचा साधर के किनारे आ पहुचा खारा पानी हिस से आया तुम भूल गए हम तुमको ना भूली है आना सुनो द्वारी का धीश बताए तेरी राधा सुनो द्वारी का धीश बताए तेरी राधा जिस उंगली पे मुर्ली सजती अब चक्र सुदर्शन सजता है प्रेमी तो रक्षक होता है राजा महा भारत रचता है युथ ही भाए प्रेम उसे बिलकुल ना भाता सुनो द्वारी का धीश बताए तेरी राधा सुनो द्वारी का धीश बताए तेरी राधा मैं प्रेम पुजारन हूँ प्यारे मैं प्रेम पुजारन हूँ प्यारे मेरी तो बस पहचाने ही तुमने गीता साग्रंथ दिया जिसने मेरा कही नाम नहीं मगर समापन पे मगर समापन पे जगरा धे राधे गाता सुनो द्वारी का धीश बताए तेरी राधा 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 वो छवी द्वारी का धीश की तुम वो छवी द्वारी का धीश की तुम हर मंदिर में तुम खड़े प्रिये मेरे साथ नजर ही आओगे मेरे साथ नजर ही आओगे हर शप्रेम ही दनिया में है पूजा जाता सुनो द्वारी का धीश बताए तेरी राधा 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 सुनो द्वारिका जीश बसाए तेरी रागा